Hello everyone, so I welcome you all again to the YouTube channel of Winning Edge. और जैसे कि आपको पता है ना, हम Sainik School की सीरीज कर रहे हैं यार, कितनी बार मुझसे बुलवाओगे। चलो तो हम ये जो चैप्टर है आपका नया चैप्टर आज हम करने वाले ratio and proportion. इससे पहले जो वीडियोज हैं वो आप देख रहे हो ना, मैं देख रहा हूँ आपकी व्यूज़ तो आ रहे हैं बट यार आप लोग कमेंट नहीं कर रहे हो, तो मुझे मज़ा नहीं आ रहा कि सर इसका आंसर ये है, इसका आंसर ये है, तो कैसे पता चलेगा कि आप लोगों को समझ भी आ रही है या नहीं आ रही है कि नहीं। मेरा भी प्रॉब्लम समझो यार, मैं तुम्हें पढ़ाना चाहता हूँ यार, है कि नहीं। तो ये देखो फ्री एजुकेशन है, तो लपक लो इसे बढ़िया से। ऊपर से मैं आपके आंसर्स चेक करता रहता हूँ, आपके आंसर्स में मैं कमेंट करता रहता हूँ, ठीक है। तो प्लीज़ आप लोग आंसर्स करिए और आपका पेपर बहुत जल्दी पास आने वाला है। देखिए हमने जो है बहुत सारे चैप्टर्स हमने ऑलरेडी कवर कर लिए हैं, उनको आप बार बार देखिए। क्वेश्चन बाहर से नहीं आएगा, क्वेश्चन यहीं कहीं से आएगा, घुमा फिरा के आता है क्वेश्चन, बाहर से नहीं आता है। अरे क्वेश्चन यहीं कहीं से आता है बस, है कि नहीं। तो आपको ये बात याद रखनी है कि आपको कमेंट करना है और अपने दोस्तों को शेयर जरूर करें अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आ रहा है तो। चलो तो आज का चैप्टर शुरू करते हैं। अब प्यारे बच्चों इस क्वेश्चन की तरफ को चलते हैं। देखो सॉरी not question की तरफ को, देखो फ्रैक्शंस और रेशियो में क्या फर्क होता है। आपने पढ़ा होगा रेशियो कि सर रेशियो मतलब टू इस टू थ्री होता है, है कि नहीं। तो सर इसको तो टू अपॉन थ्री लिखते हैं, तो ये तो फ्रैक्शन ही है, ऐसे बोल सकते हो आप कि सर ये तो फ्रैक्शन ही है। या थ्री इस टू टू है, थ्री इस टू टू को आप थ्री अपॉन टू लिख सकते हो, ये आपका फ्रैक्शन ही है। फिर ये फ्रैक्शन से अलग क्यों है रेशियो, क्यों हम रेशियो को अलग बनाते हैं। देखो जो आपका फ्रैक्शन होता है ना, वो पहली बार तो आप फ्रैक्शंस को ऐड कर सकते हो, समझ रहे हो, फ्रैक्शंस को आप ऐड कर सकते हो, सब्ट्रैक्ट कर सकते हो। जैसे three upon two plus three five upon two, तो आप डायरेक्टली इसको ऐड और सब्ट्रैक्ट कर सकते हो, बट आप रेशियो को ऐड और सब्ट्रैक्ट नहीं कर सकते हो। अच्छा अब देखो जैसे रेशियो जो होता है वो आपका डिफरेंट चीज का होता है, मतलब जैसे मिल्क और वाटर की बात हो रही, मिल्क और वाटर का वाटर की बात हो रही, तो मिल्क और वाटर की जब बात होती है तो वो आपका सेंस बनाता है कि मिल, जैसे फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे केक और सोडा की बात हो रही है, तो एट केक और टू सोडास ये आप रेशियो में हो सकता है, लेकिन एट केक और टू सोडास आपका फ्रैक्शन नहीं हो सकता है। फ्रैक्शन जो होता है वो जैसे पिज्जा, पिज्जा याद है, पिज्जा वाला जो एग्जाम्पल करा था, तो पिज्जा में जो ऊपर न्यूमरेटर आ रहा था वो आपका पिज्जा का ही तो पार्ट था, है कि नहीं। बट यहाँ पे जब मैं मिल्क और वाटर की बात करता हूँ, एक इसका सबसे बढ़िया एग्जांपल है मिक्सचर, मतलब रेशियो। रेशियो का जो बड़ा बढ़िया एग्जांपल है वो मिक्सचर होता है, ठीक है। मिक्स किसी चीज का भी मिक्सचर, जैसे पानी की वो वाटर दूध की बात करते हैं तो दूध में क्या होता है, पानी और दूध होता है, तो पानी और दूध किस रेशियो में वो बताता है हमें, ठीक है। लेकिन फ्रैक्शंस में क्या होता है, सेम होता है। जैसे पिज्जा का जो वो था टू बाई थ्री है, तो इसका मतलब थ्री पोर्शन में से टू पिज्जा के आपने खा लिए, या फिर आप किसी भी चीज का, तो सेम क्वांटिटी होती है फ्रैक्शंस में, लेकिन रेशियो में आपकी डिफरेंट क्वांटिटीज होती हैं, तो डिफरेंट क्वांटिटीज को आप ऐड नहीं कर सकते हो। अब देखो ये Five is the number of parts in ten, समझ में आ गया। फाइव, जैसे फाइव अपॉन टेन लिखा हुआ है तो फाइव जो है वो उसके, या फिर यहाँ पे तो देखो टेन अपॉन फाइव लिखा हुआ है तो फाइव जो है वो उसके फाइव पार्ट्स कर चुके हैं, ठीक है। और यहाँ पे इसका मतलब है टेन अपॉन फाइव का मतलब है five is the number of parts in another number, ये अनदर नंबर की बात हो जाती है, ठीक है। तो दो अलग अलग, मतलब इसका जो, जैसे आप, मैं अगर प्यारी सी लैंग्वेज में बोलूं तो इस पूरे का ये है, जब मैं बोल रहा हूं कि ऊपर भी आपका न्यूमरेटर भी डिनोमिनेटर में भी, दोनों आपके पिज्जा के बारे में बता रहे हैं, ये भी पिज्जा के बारे में बता रहे हैं, ये भी पिज्जा के बारे में बता रहे हैं, तो ये आपका फ्रैक्शन हो गया, ये आपका फ्रैक्शन हो गया। लेकिन अगर जब आपका यहां बता रहा है मिल्क और यहां बता रहा है वाटर, तो ये आपका रेशियो हो गया, मतलब एक जगह मिल्क बता रहा है, एक जगह वाटर बता रहा है, बस दो अलग अलग क्वांटिटी, यहां दो सिमिलर क्वांटिटी। इतना समझ आ गया। चलो अब क्वेश्चंस की तरफ को बढ़ते हैं। अब प्यारे बच्चों इस क्वेश्चन की तरफ को जब बढ़ते हैं, देखो इस क्वेश्चन की तरफ को नहीं, इस रेशियो की डेफिनेशन को बढ़ते हैं जो मैंने आपको पहले बताया। एक क्वांटिटी में दो ऐसे अमाउंट्स, ठीक है, दो अमाउंट्स होते हैं ना, मैंने बताया ना, जैसे दूध है उसमें मिल्क और वाटर है, या जूस है उसमें पानी और जूस है। जैसे कि आप आप लोग क्या करते हो, मेहमानों को क्या करते हो, अंदर जाते हो थोड़ा सा उसमें माजा में पानी मिला देते हो ताकि माजा देर तक बचे, ठीक है, और अपना तो बिल्कुल माजा पूरा का पूरा पी जाते हो, ठीक है। तो उस वो आपका जो माजा पूरा का पूरा पी रहे हो वो तो आपका क्या हो गया, फ्रैक्शन। लेकिन जब आप माजा में पानी मिला रहे हो तो वो आपका रेशियो हो गया, ठीक है। तो नंबर ऑफ टाइम्स ये आपको मैंने ऑलरेडी बता दिया, टू क्वांटिटीज किस रेशियो में, ठीक है। अब देखो अब क्वेश्चंस की तरफ को बढ़ते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप देख भी पा रहे होगे कि ये आपके मतलब कोई मान लो माला है, उसमें आपके लाल और नीले मोती है, मोती मतलब बीट्स कहते हैं इसको इंग्लिश में, बीट्स, ठीक है, बीट्स कहते हैं, बीट्स, ठीक है, बीट्स नहीं, बीट्स मतलब तो डांस होता है, बीट्स मतलब छोटे छोटे वो दाने, मोती के दाने। तो ये देखो, ठीक है, तो यानी दो तरह के थे, रेड और ग्रीन, सॉरी रेड और ब्लू, मुझे लग रहा है आज कलर ब्लाइंडनेस हो गया, रेड और ब्लू। तो यहाँ पे आप देख सकते हो रेड कितने हैं, सिक्स है और फोर क्या है, ब्लू है। अगर दस मोतियों की माला बनती है तो उसमें से चार जो है वो आपके ब्लू कलर के होंगे और छह जो है वो आपके रेड कलर के बीट्स होंगे उसमें, ठीक है। मोती मतलब समझते हो ना, वो छोटा छोटा, आप लोग तो समझ ही जाते हो सब कुछ, ठीक है, मेरी भावनाओं को। चलो अब आगे बढ़ते हैं। अब अगला क्वेश्चन ये है, ऐसे क्वेश्चंस को कैसे टैकल करा जाए। अब देखो A is to B is to C लिख रहा है, ठीक है, तो यहाँ पे देखो A is to be जो है वो फोर इज टू फाइव है, बी इज टू सी यहाँ पे फोर इज टू फाइव है। अब A is to B is to C निकालने के लिए बोल रहा है। अब यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो आप डायरेक्ट नहीं लिख सकते हो, क्यों? क्योंकि यहाँ पे तो बी जो है वो फाइव है और यहाँ पे जो बी है वो फोर है, तो यानी पहले बी को तो इक्वल करो, है कि नहीं, बी को इक्वल करो। तो यहाँ पे ए अपॉन बी कितना है, पहले वाले केस से फोर अपॉन फाइव आ गया, ठीक है, बी अपॉन सी कितना है, तो आप बोलोगे sir B upon C four upon five आ गया। अब मुझे क्या करना है, बी को इक्वल करना है। जब मैं बी को इक्वल करूंगा तो यहाँ पे इक्वल करने के लिए मैं फाइव से मल्टीप्लाई कर देता हूँ ऊपर नीचे, यहाँ पे इक्वल करने के लिए मैं फोर से मल्टीप्लाई कर देता हूँ। अब देखो ये भी ट्वेंटी हो गया, ये भी आपका कितना हो गया, ट्वेंटी हो गया, बी इक्वल हो गया। अब अब बिल्कुल नीचे नहीं मल्टीप्लाई कर सकते वरना फ्रैक्शन ही चेंज हो जाएगा। देखो फोर से ऊपर नीचे इसलिए मल्टीप्लाई कर रहे हैं, फोर और फोर तो कैंसिल हो जाएंगे तो फर्क नहीं पड़ेगा ना।
फर्क नहीं पड़ेगा। तो आपका ए, ए का ए कितना हो गया, यहाँ से ए आपका आ गया 16, बी आ गया यहाँ पे 20 और सी आ गया आपका 25। तो अगर मैं रेशियो पूछूं तो 16 is to twenty is to twenty five का रेशियो आ गया, बस ये इसका रेशियो हो गया, ठीक है। बस यही करना था इस क्वेश्चन में। अब ये कटेगा नहीं, अब आप पता चला इसको 4 और 4 से काट रहे हो, ऐसा नहीं होता। जब ये तभी कटेगा जब ये पूरे में आ रहे हैं आपके जो नंबर, अगर ये 2 की टेबल में आ रहा है, ये भी 2 की टेबल में आ रहा है, ये भी 2 की टेबल में आ रहा है, तभी कैंसिल हो सकते हैं, वरना ये कैंसिल नहीं होंगे, ठीक है। तो आंसर इसका sixteen is to twenty is to twenty five है। चलो अब अगले क्वेश्चन की तरफ को बढ़ रहे हैं प्यारे बच्चों। अब ये क्वेश्चन है, ठीक है, ये क्वेश्चन है आपका eight is to three, four is to six और ए इज टू सी की वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए बोल रहा है। बहुत ईजी है। ए अपॉन बी आपको दिया हुआ है पहले से, ए अपॉन बी कितना दिया हुआ है, एट अपॉन थ्री, ठीक है, और बी अपॉन सी क्या दिया हुआ है आपका फोर अपॉन सिक्स, है कि नहीं। अब मुझे क्या करना पड़ेगा, बी को इक्वल करना पड़ेगा। यहाँ तो बी थ्री है, यहाँ बी फोर है, तो यानी इसको भी थ्री से मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है, इसको थ्री से मल्टीप्लाई करो, थ्री से अगर ऊपर मल्टीप्लाई करो तो थ्री से नीचे भी मल्टीप्लाई करो, इसको अगर इसको ठीक इसके उल्टे से फोर से मल्टीप्लाई, जो यहाँ इसको करो इसको यहाँ से मल्टीप्लाई, तो ये फोर से मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो ए की वैल्यू कितनी आ गई, ए की वैल्यू आ गई थर्टी टू, बी की वैल्यू कितनी आ गई, बी की वैल्यू फोर थ्री जा ट्वेल्व, और सी की वैल्यू कितनी आ गई, सी की आ गई सिक्स थ्री जा एटीन। ये आपकी ए बी और सी की वैल्यू आ गई। लेकिन हमसे क्या पूछा है, A is to C, A is to C कितना होगा, ए इज टू सी, तो आपका हो जाएगा ए की वैल्यू थर्टी टू है, बी की वैल्यू एटीन है। अब देखो इसको फर्दर कैंसिल आउट करो, नाइन टू जा एटीन, सिक्सटीन टू जा थर्टी टू, है कि नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, sixteen is to nine is the correct answer. क्या ये दो क्वेश्चन आपको क्लियर है? चलो अगर क्लियर है तो फिर आगे क्वेश्चंस में बढ़ते हैं। तो प्यारे बच्चों अब इस क्वेश्चन की तरफ को बढ़ते हैं। क्या बोलता है, find the ratio of 90 centimetre to 1.5 centimetre. बहुत ईजी है, देखो 90, अरे रुक जाओ रुक जाओ, कोई बात नहीं, 90 सेंटीमीटर को 1.5 सेंटीमीटर से बोल रहे हैं तो कोई बात नहीं, हम पेन चूज करेंगे पहले। इधर देखो 90 सेंटीमीटर को पूछ रहा है क्या, 1.5 सेंटीमीटर के क्या रेशियो होगा। देखो सेंटीमीटर से सेंटीमीटर कट जाएगा, 90 इज टू वन पॉइंट फाइव का रेशियो पूछ रहा है, यानी अपॉन ही है ये 90 अपॉन 1.5 जब आप करोगे पॉइंट हटेगा, ऊपर जीरो हो जाएगा, फिफ्टीन सिक्स जा नाइनटी, फिफ्टीन सिक्स जा नाइनटी, तो ये आ जाएगा आपका क्या, सिक्सटी इज टू वन आ जाएगा, क्योंकि आपका आंसर यहाँ पे वन आ रहा है, यहाँ पे सिक्स आ रहा है, तो सिक्सटी इज टू वन आ गया, ठीक है। ये क्वेश्चन समझ आ गया। अब अगले क्वेश्चन की तरफ को हम बढ़ रहे। देखो ये वाला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही प्यारा छुटकू मुटकू सा क्वेश्चन है, ठीक है ठीक है। देखो क्या बोल रहा है, the ratio of income of expenditure, ratio of income to the expenditure is इतना। मैंने उस दिन भी बताया था कि अगर आपको कहीं से अगर आपको इनकम मिल रही है, आपकी पॉकेट मनी भी इनकम है, या जो आप चापलूसी कर करके अपने पेरेंट्स से कमाते हैं कि नहीं, उसमें भी मेहनत लगती है भाई, मेहनत की कमाई, ये एक्सपेंडिचर हो जाएगा, या फिर आप क्या करोगे, सेविंग करोगे, ठीक है। तो यानी एक्सपेंडिचर करोगे। अब देखो इनकम आपको दी है सेवन और ये एक्सपेंडिचर दी इस टू फाइव, ठीक है। अब आपको ये बात याद रखनी, ठीक है, ये सेवन, सेवन रुपीज तो नहीं दे रहा ना, तो आप इसको इसके पीछे जोड़ दो seven into x five into x, मतलब सेवन का ही कुछ रेशियो होगा एक्स के मल्टीपल, मतलब सेवन का मल्टीपल होगा ये हमें बता रखा है, और ये फाइव का मल्टीपल होगा ये हमें बता रखा है, seven x is to five x. अब देखो अगर इनकम सेवन एक्स है, फाइव एक्स जो है वो एक्सपेंड कर रहा है, तो सेव कितना कर रहा है, माइनस कर दो बस, टू एक्स सेव कर रहा है। तो इसको अगर हम फर्दर सॉल्व करें, ठीक है, तो अगर मैं इसको लिखूं अच्छे से जैसे कि आप लोग लिखते हो, तो यहाँ पे अगर मैं पूछूं तो इनकम कितनी है उसकी, income is equal to seven x हो जाएगा, ठीक है, expenditure is equal to five x हो जाएगा, एक्सपेंड कितना कर रहा है, फाइव एक्स कर रहा है। If she saves rupees, C हो गया, शी, सी, सी मतलब समुंदर, एस एच ई सी मतलब लड़की। If she saves rupees two thousand, two thousand save कर रही है, तो अगर मैं यहां से पूछूं कितना सेव कर रही है, तो आप बोलोगे सर सेवन एक्स उसके तनख्वाह थी, फाइव एक्स उसमें से सेव कर रही थी, तो टू एक्स सेव कर रही है, टू एक्स सेव कर रही है ना, लेकिन एक्चुअल में सेविंग कितना कर रही है, टू थाउजेंड का सेव कर रही है, एक्चुअल में सेविंग तो टू थाउजेंड की कर रही है ना, क्वेश्चन में लिखा है। अब यहां से एक्स की वैल्यू फाइंड आउट कर लो, तो एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी, टू थाउजेंड डिवाइडेड बाई टू, यानी टू थाउजेंड वन जा, वो सॉरी टू वन जा टू, और ये थाउजेंड तीन जीरो यहाँ पे आ जाएंगे, तो x की वैल्यू थाउजेंड आ गई। अब आपसे पूछ रहा है इनकम कितनी होगी, what was her annual income, तो यानी एनुअल इनकम सेवन एक्स होगी, तो x की जगह पे तो हमें पता है थाउजेंड है, तो सेवन इंटू एक्स यानी सेवन इंटू एक्स की जगह पे थाउजेंड लिखोगे, x की जगह पे थाउजेंड लिखोगे, तो आंसर कितना आ जाएगा, सेवन थाउजेंड। बस बहुत इजी, बहुत ही कम इसकी इनकम थी, मेरी तुम्हारी पॉकेट मनी से भी कम है इसकी इनकम, ठीक है। तो अगर ये क्वेश्चन समझ आ गया तो अब हम अगले क्वेश्चन की तरफ को बढ़े। अब प्यारे बच्चों इस क्वेश्चन की तरफ को बढ़ते हैं, ठीक है। थोड़ा सा ऊपर लेवल का क्वेश्चन है, थोड़ा सा मतलब पिछले वाले से। बोल रहा है A B C devise an amount, A B C को कुछ पैसे मिले होंगे गिरे हुए, ठीक है, कितने मिले, two thousand nine hundred eighty nine rupees मिले उनको, उन्होंने डिवाइड कर दिया अपने उसमें फोर सेवन नाइन के रेशियो में, ठीक है। तो यानी ए को कितने मिलते, तो लेट ए को कितने मिलते, तो आप बोलते हैं सर ए को फोर एक्स मिले होंगे, बी को कितने मिले होंगे सर, बी को सेवन एक्स मिले होंगे, एक्स से मल्टीप्लाई कर दी बस, सी को मिले होंगे नाइन एक्स, ठीक है। और टोटल उन्हें मिला के कित-, अच्छा इसमें if B share is amount rupees इतना, बी को कितने मिले, बी को सेवन एक्स मिले, लेकिन अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन जो है बी को कितने मिले टू नाइन एट नाइन, तो सेवन एक्स की वैल्यू कितनी हो गई है टू नाइन एट नाइन, है कि नहीं। अकॉर्डिंग टू हमारे सेवन एक्स मिले, लेकिन अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन उसे टू नाइन एट नाइन मिले, तो एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी सेवन फोर जा ट्वेंटी, टू नाइन eight nine. ये देखो ये यहाँ किसमें है, मल्टीप्लाई में, तो उधर जाके डिवाइड में हो जाएगा। अब देखो सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट के बाद ट्वेंटी नाइन वन, सेवन टू जा फोर्टीन, फोर्टीन के बाद एटीन फोर, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, फोर टू सेवन। लेकिन क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, what is the total amount, total amount कितना होगा। अब देखो टोटल अमाउंट क्या है, फोर एक्स ए को मिल रहा है, बी को सेवन एक्स मिल रहा है, सी को नाइन एक्स मिल रहा है, तो इन सबको ऐड कर दो। तो four x plus seven x plus nine x जब आप करोगे तो ये हो जाएगा sixteen, sixteen plus four twenty x. Twenty x की वैल्यू पूछ रहा है, एक्स की वैल्यू कितनी है फोर ट्वेंटी सेवन, तो ट्वेंटी इंटू फोर ट्वेंटी सेवन। अब देखो जीरो ऐसे का ऐसे आ जाएगा, सेवन टू जा फोर्टीन, कैरी वन, टू टू जा फोर, वन फाइव, फोर टू जा एट, तो eight five four zero is the correct answer. बस इतना इजी क्वेश्चन था, ठीक है। अब अगले क्वेश्चन की तरफ को बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन की तरफ को बढ़ते हैं। जब हम अगला क्वेश्चन करते हैं बोलता है डिवाइड, ये तो बहुत इजी है, ठीक है, ये वही पिछला वाला क्वेश्चन जैसा है, बोल रहे divide four thousand among A B C. अब इसमें बोल रहे है मान लो ए को कितने मिले हुए, ए को फाइव एक्स मिले हुए, ठीक है, बी को मिले हुए सेवन एक्स, ठीक है, और डी को मिले, सी को मिले हुए कितना एट एक्स, ठीक है। अब दे बोल रहा है डिवाइड, टोटल अमाउंट कितना था, फोर थाउजेंड था ना, टोटल अमाउंट फोर थाउजेंड था, तो यानी टोटल कितना मिला होगा उन्हें, टोटल आपके मिला होगा five x plus seven x plus eight x. तो इसको आप अगर फर्दर सॉल्व करोगे तो फाइव यहाँ पे हो गया, ठीक है, यहाँ ध्यान से सुनना मैं कैसे सॉल्व कर रहा हूँ। फाइव और फाइव टेन बचेगा, इसमें थ्री टू बचेगा, मतलब फाइव प्लस टू सेवन होता है, तो टेन और टू ट्वेल्व, तो यानी ट्वेंटी एक्स। तो ट्वेंटी एक्स की वैल्यू आपको कितनी दी हुई है, फोर थाउजेंड, ठीक है, ट्वेंटी एक्स की वैल्यू आपको कितनी दी हुई है, फोर थाउजेंड। तो एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी, एक्स की वैल्यू हो जाएगी फोर थाउजेंड अपॉन ट्वेंटी, तो ट्वेंटी टू जा फोर्टी, तो आंसर कितना आ जाएगा, एक्स की वैल्यू टू हंड्रेड। अब पूछ रहा है क्या, आ, अच्छा बोल रहा है कि आ, हाँ कितने में डिवाइड करना, मतलब हर एक जने का निकालना। तो ए के लिए आपको पता है एक्स की वैल्यू टू हंड्रेड होगी, ए को फाइव एक्स मिला हुआ है, तो फाइव एक्स मतलब कितना हो जाएगा, five into two hundred, five into two hundred यानी आपका थाउजेंड तो ए को मिला है, थाउजेंड तो ए ने हड़पा दिए। अब बी को कितना मिला है सेवन एक्स, तो बी को मिला है सेवन एक्स यानी सेवन इंटू टू हंड्रेड, तो इसको फर्दर सॉल्व करोगे तो सेवन टू जा फोर्टीन, फोर्टीन हंड्रेड यहाँ पे आ गया। तो ये थे आपके, ऐसे करके अब आप, आप मुझे कमेंट में सी को कितने मिले हैं ये बताओ, ठीक है, मैं आपको बताऊंगा नहीं, और सी को कितने मिले हैं ये आपको मुझे बताना पड़ेगा। अब प्यारे बच्चों इस क्वेश्चन की तरफ को बढ़ते हैं। बोलता है in a school there were four hundred students. अब देखो स्टूडेंट्स हैं तो या तो क्या होगी, या तो प्यारे प्यारे बॉयज होंगे या प्यारी प्यारी गर्ल्स होंगी, ठीक है, या तो बॉयज होंगे या फिर गर्ल्स होंगे, और कुछ हो सकता है नहीं हो सकता, तीसरा चीज तो कुछ हो ही नहीं सकता। स्टूडेंट की बात हो रही, टीचर की भी बात नहीं हो रही, ठीक है। तो देखो अब बोल रहा है कि थ्री इस टू फाइव जो है वो बॉयज और गर्ल्स है, मतलब थ्री एक्स बॉयज है और फाइव एक्स आपकी क्या है, गर्ल्स है। अब पूछ रहा है find the number of boys, तो नंबर ऑफ बॉयज बॉयज कितने होंगे, तो थ्री एक्स मत कर देना, आपसे पूछा in a school there were 400 student, 400 students थे, तो टोटल स्टूडेंट्स कितने आए, तो थ्री एक्स ही है, फाइव एक्स ही है, तो three x plus five x जब आप करोगे तो वो कितना हो जाएगा एट एक्स। तो यही तो आपके टोटल स्टूडेंट है ना, थ्री एक्स बॉयज है, फाइव एक्स गर्ल्स है, तो एट एक्स की वैल्यू एक्चुअल में क्वेश्चन में कितने दी हुई है, फोर हंड्रेड स्टूडेंट्स। टोटल कितने दिए हुए हैं, फोर हंड्रेड स्टूडेंट्स दिए हुए हैं कि नहीं दिए हुए। अब एक्स की वैल्यू पूछ रहा है, तो एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी, four hundred upon eight, eight five जा फोर्टी, तो यानी फिफ्टी। तो x की वैल्यू कितनी हो जाएगी, x की वैल्यू फिफ्टी होगी। अब आपसे पूछ रहा है नंबर ऑफ बॉयज, तो थ्री इंटू फिफ्टी कर दो, थ्री एक्स है ना, क्योंकि जो नंबर ऑफ बॉयज है अगर आप ध्यान से देखोगे तो नंबर ऑफ बॉयज कितना दे रखा है आपको, नंबर ऑफ बॉयज आपको दिया हुआ है थ्री एक्स। यहाँ पे देखो ना, अगर नहीं दिख रहा है तो यहाँ पे देखो, तो नंबर ऑफ बॉयज उसने थ्री एक्स दिए हुए और आपको पता है एक्स की वैल्यू फिफ्टी आ गई, तो बॉयज कितने हो जाएंगे, boys is equal to three into fifty यानी वन फिफ्टी। थ्री इंटू फिफ्टी कितना आ जाएगा, वन फिफ्टी। यहां तक का क्लियर है, तो इसका करेक्ट आंसर कितना है, वन फिफ्टी। इतना समझ आ गया। अब अगले क्वेश्चन की तरफ को बढ़ रहे हैं बच्चे, इधर देखना, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन क्या है, इन एन इलेक्शन, इलेक्शन का क्वेश्चन है जो कि जिसको हम hindi में चुनाव बोलते हैं, ठीक है। चुनाव मतलब चूना लगाना है कि नहीं, नेता वही तो करते हैं, एक दूसरे पे चुनाव ही लगा, चूना ही लगाते हैं, ठीक है। तो चुनाव में, ठीक है, in an election Arun got, Arun अब पता नहीं कौन सी पार्टी से खड़ा था, ठीक है, Arun got two is to five, ठीक है, वोट्स, ओहो जिस भी पार्टी से था लेकिन वो हार गया। बोल रहा है अरुण, मैंने आपको ऑफ का मतलब मल्टीप्लाई बता रखा है ना, तो क्या बोल रहा है देखो क्वेश्चन को ढंग से पढ़ो। Arun got two, two is to five यानी two upon five of total vote, यही तो बोल रहा है, है कि नहीं। तो यानी अरुण को कितना मिला होगा अपॉन टोटल वोट, तो इसे मिला होगा कितना, तो आप बोलोगे सर टू अपॉन फाइव के रेशियो में मिला होगा, टू अपॉन फाइव के रेशियो में मिला होगा, ठीक है। इसको इरेज कर रहा हूं, ठीक है, टू अपॉन फाइव के, अरे इधर देखो, टू अपॉन फाइव के रेशियो में मिला होगा, ठीक है। अब बड़े ध्यान से सुनना मेरी बात, अरुण को, लेकिन इसने बोला है find total votes if Arun got 200 votes. Arun को अगर 200 वोट्स मिले तो टोटल वोट्स कितने मिले, तो अरुण को कितना मिला है, तो अरुण को मिला है, आप कर लो टू एक्स, ठीक है। तो इसको कितना मिला होगा, टोटल वोट कितने होंगे, टोटल वोट होंगे आपके कितने, आपके फाइव एक्स, है कि नहीं। अब देखो टू एक्स की वैल्यू तो आपको पहले से दिया हुआ है, क्योंकि बोला हुआ है अरुण को कितने मिले हुए टू हंड्रेड, तो two x is equal to कितना हो गया two hundred, x is equal to two hundred upon two यानी हंड्रेड, तो x की वैल्यू हंड्रेड आ गई। अब आपसे पूछ रहा है टोटल वोट कितने थे, तो x की वैल्यू हंड्रेड है तो फाइव इंटू हंड्रेड, तो यानी फाइव हंड्रेड हो गया। ये वाला क्वेश्चन समझ आ गया, यहां तक क्लियर है। चलो अब अगले क्वेश्चन की तरफ को बढ़ रहे हैं प्यारे बच्चों, ठीक है।
हाँ, ये है आपका आखिरी क्वेश्चन इस वाली स्लाइड का, इसका सेकंड पार्ट आने वाला है, बहुत जल्दी सेकंड पार्ट आएगा, बट यहाँ पे इस ratio and proportion का ये आखिरी क्वेश्चन है। क्वेश्चन बोलता है the ratio of angles of a triangle is four is to three is to two, if the sum of their angles is 180 then find all the angles. तो ये क्वेश्चन तो आपको करना ही पड़ेगा, ये पिछले साल का क्वेश्चन है, ठीक है। आपको पता है आपको एंगल्स रखने पड़ेंगे four x, three x, two x, इन सबको ऐड करके कितना होगा 180, सम मतलब 180 तो होता है। तो चलो ये वाला क्वेश्चन आप होमवर्क में करो और मेरे को कमेंट बॉक्स में आंसर बताओ। तो प्यारे बच्चों, आज का जो वीडियो है वो यहीं पे कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। इसका सेकंड पार्ट बहुत जल्दी अपलोड होने वाला है चैनल पे, तो आप बने रहिए हमारे साथ। अगर आपको ये चैनल पसंद आ रहा है तो प्लीज आप सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करो। बच्चे शेयर करोगे तभी तो शेयरिंग इज केयरिंग, ठीक है। तो चलो आज की क्लास यहीं पे एंड करते हैं। Tata, bye bye, have a nice day, take care.